जैजिनेंद्र बंधुओं, सार्ती सेवा समूल में आप सभी का स्वागत है। की कक्षाएं ले रहे हैं। जिसे आप सभी सार्ती सेवा समूल के फेस्बूक पेज या यूटूब चैनल पर प्रती दिन प्रताय आट बजे देख सकते हैं। की कारिना यथाइक साका रखमार्त सेग्दे समीक्षि सेशंस सहाय कारिकं तथाइव सामा नविसेश मातिका नायास्ता वेष्टा गुण्मुख कल्पता परस्परेक्चा नवेदि निंगिता पिसेद् विसेश योस्ताओ सामगरतास्ती सुपरावकासिकं यथा प्रमानं भुभुदि लक्षणं विसेश वाच्य सिविसेश नम बचो यतो विसेशं बिन्यम् तयोस्च सामान मत्यप्रसज्यते विवेक्चे ताक्स्या दितितेने वर्जिनम् नयास्ता वस्या पदसत्त लाम्चिता रसोपी विध्या युलोः दात्वा भावन्त वीप्रेत गुणायत अस्ततो भावन्त मारिया प्रताहे तैस्युनम् इतिसृ पिमल्ना जनिंदाये संग्यी अननत्य दोसा साहिविग्रो अग्रों विशंगवान मोय मयस्चिरं उर्थियतो जीता स्थे ततुत तयातत बूर्भूर नमान नंते जित्त कषाये नाम नाम दुष्तां प्रेमार्थिंआ मसे सेन डैं आम भावान सेसवित विसोसनम अन्मत दुर्मदामयं समाधि भैसा जिगुणैर विलीनियत परिस्रमांबुर् वैवीचि मालिनी तयासुते शिडा सरिदारी सोसिताय असंग गारमार्क गवस्तिते जिसा परम्ततो निर्वितिधामतावकम सुहरत्वाई स्री सुभगात्तो मसुनुते तया सुहरत्वाई स्री सुभगात्तो मसुनुते पताय वैद्प्रिलियते भावानु दासीने तामस्तायो रपी प्रभो परम्चेते मिदं तवेहतं तुमी दिर्सास्ता दसीत्यमम प्रणापुले सोल्पमतेर्मामोने असेस मात्म मनीरियन पी सिवाय संस्प सेवा मिर्ताओं बोदें आति स्रीग। धर्मो तीर्त्मन घंप्रवेर्तेयन धर्मे एत्यनुमताम सताम भवान कर्म कच्च मदहत्त पोगनिवी सर्म शास्वत्मवाप संकरा देव मानव निकाय सत्तमय देजी से परिविरतो बुरतो वधाई तार का परिविरतो ती पुशकलो प्रातिहारी वेववाई परिस्कतो देतो पिविर्तो भवन भूत मोक्ष मार्ग मससं मेरा मरान ना पिसासन फलाई शिनात राय काई वाक्य मन साम प्रवेड़ते यो ना भवस्तो मुनीश चकीर से या ना समीक्चे ववता परवेड़ते यो दीरतावक मचिंत मीतम मानुशिम प्रकृति मब्वती तीवान देवतास बपिचा देवतायता तेननात परमस देवता स्रेय से जने विर्सब प्रसीदिना धर्मनाज जनेंद्राय नमो नमार अब पेज नमर एक सो नो से अपन आगे बढ़ करके चलते हैं एक सो बारा पर अब पहले जो है ना अपन तीन जो छंद अपन ने पढ़ चुके हैं असपर एक बार अपंद्रश्टी डालते हैं कि यह भगवान आपने अनग धर्मतीर्थ का कैसे धर्मतीर्थ का अनग मानें जो निर्दोस्ते रहत हैं ऐसे धर्म रूपी तीर्थ का प्रवर्तन आपने किया और ऐसे धर्म को माने गए और तप रूपी अगनी से कर्म रूपी कक्छ को जला दिया और सास्वत सुख को आपने प्राप्त किया इसलिए संकर इस नाम से युक्त आप माने गए हैं किस नाम से मानेंगें? संकर नाम से भी आप युक्त मानेंगें. दूसरे में उन्होंने कहा है फिर एक बात कि देव, मानाव कि समुह, देवों का समुह, मानों का समुह, चारों तरफ से आपके लिए क्या है? घेरे हुए रहता है समुह, जिस तरीके से चंद्रमा को तारे गण घेर करके रखते हैं आकास में इसी तरीके से आपके लिए भी ये घेरे हुए हैं. अब आठ प्रातिहारियों के बैभाव से आप युक्ते हैं और देशे बिरत होने के कारण से भवान आपने मुक्छ मारग को समस्त रूप से प्राप्त कर लिया, इसलिए आपके मुक्छ मारग रूपी सासन को क्या उपदेश देने की आपके अंदर कोई इक्छा नहीं होते हुए भी आपने सासन का मारग बताया. अब आती ये बात काय वाक्क मन साम प्रवर्तियो ना भवांस तो मनीश्च किरसिया अब आप में मन की बचन की वो काय की चेष्टाएं करने की एक्छा से ना भावा ना अववन नहीं हुई थी कोई भी आपकी प्रवर्तियां. जो आपकी प्रविर्टी होती हैं तीठं करकी चार प्रविर्टी होती हैं एक बिहार करती हैं एक दिब धुनी किरती हैं स्वास लेते हैं नहीं संगें और योग निरोध करती हैं ये चारों चीजें उनकी एक्छा से नहीं होती हैं जिस तरीके से आचारी कुंद कुंद ने अधारण दिया है जिस तरीके से महिलाओं में सुभाव से मायाचारी पाई जाती है इसी तरीके से भगवान के भी ये सब चीजें अपने आप होती हैं जैसे बादलों की गर्जनाएं वगेरा अपने आप होती हैं इसी तरीके से बिहार होते हैं उन्ने का पुन्न फला अर्यंता आचारिये कुंद कुंद देव ने कह दिया ए अरहनतत्यों का जितना भी बैवा हो है ए पुन्न का फल है और पुन्न के फल के कारण से अरहनतत्यों मिल रहा है पर उनकी इस पा कोई भी इक्छा नहीं है तो मन, बचन और काय की चेश्टाएं नहीं होते हुए भी उनकी प्रिवर्तियां होती हैं वो कौन सी प्रिवर्ति होती हैं एक तो धर्म उपदेश की प्रिवर्ति होती हैं दूसरे बिहार की प्रिवर्ति होती हैं तीसी स्वास की प्रिवर्ति होती हैं और चौथी उनकी प्रिवर्ति कैसी होती है चौथी प्रिवर्ति कार्म और योग निरोध की प्रिवर्ति होती ह अब यह सब चेश्टा है जो है असमीक्ष कारी हैं ना समीक्ष इसकी कोई समीक्षा नहीं की जा सकती क्योंकि उनकी करने की एक्षा से दूर हैim चकीरसिया और अक्षा से करने की एक्षा को चकीरसिया कहते हैं ना चकीरसिया आज इसके बाद ना असमीक्षा भवथा प्रविर्टियोच इसलिए भगवान ताबकम अचिंतम एहतम और इसलिए आप जो है ना कैसे हो गए हैं तो वो कहते हैं परिसा आदी जो है ना उनक्या भी जो होता है ना अब सेतंबर का अरिहंत और दिगंबर के अरिहंत में अंतर होता है आज अपन थोड़ा सा इसको समझ लें बहुत सारे लोगों के लिए ये बात पता नहीं है कि सेतंबर और दिगंबरों के बीच में अंतर क्या है हम सिर्फ अगर मक्सी जी जाते हैं या कहीं तीथ पर जाते हैं तो वहाँ जैसे अपन शिखर जी जाते हैं तो जल मंदर में अपन लोग कहते हैं अपन को क्या लेने देना ये सेतंबर के हैं पर बास्तों में सेतंबर के अरिहंत में और दिगंबर के अरिहंत में अंतर क्या है चार घातिया कर्म का नास वो भी मानते हम भी मानते बराबर हो गए केवल ग्यान वो भी मानते केवल ग्यान हम भी मानते ब पराबर में अब अंतर कहां आया कोई बात है उन्हें पता नहीं था कि प्रवचन हो रहा है तो अब इसमें क्या हुगा इसमें हुगा यह हो कि मन अपना जो होता है अपने मन में और अरिहंत देव के मन में तो वो कहते हैं भगवान को भूग लगती है अरिहंत भगवान को भूग लगती है सेतांबर कहते हैं दूसरे नम्मा वो सेतामबर एक बात कहते हैं कि महिलाएं भी अरिहन्त बन सकती है दिगंबर कहते हैं महिलाएं कभी अरिहन्त नहीं बन सकती है सेतामबर क्या कहते हैं महिलाएं भी अरिहन्त पद को प्राप्त कर सकती है तीतंकर बन जाए अरिहंत बन जाए और वो कहते हैं अरिहंत के बीमारी हो सकती है और दिगंबर मत ये कहता है अरिहंत को कोई बीमारी नहीं हो सकती है वो कहते हैं अरिहंत पर उपसर्ग आ सकता है और हमारे यहां कहते हैं अरिहंत उपसर्ग नहीं करते हैं बू कहते हैं सेतंबल लोग भगवान सू सकते हैं अरियंत भगवान और दिगंबल लोग कहते हैं कि भगवान कभी सू नहीं सकते हैं एक दिन हमारे संदीब जी ने भजन गाया था और उन्होंने ये कहा था कौन कहता है कि भगवान सूते नहीं है सुला करके तो देखो क्या कहते हैं तो एक सज्जन ने कहा कि नहीं महराजी उनने कोई गलत नहीं बूला है वो भगवान के बालक की बात कह रहे हैं लेकिन बालक को भगवान की उपाधी नहीं मिल सकती है बालक रहेगा भगवान भगवान रहेंगे तो भगवान कौन होते हैं जो बीतरागी शर्वग हितोपदेशी हो जाते हैं जिनके अर्यंतत्त उत्पन हो जाता है उन्हें भगवान कहते हैं और भगवान जन्म कल्यानक वाले भगवान नहीं होते हैं गर्ब कल्यानक वाले लेकिन एक ध्यान और अखनाालक को सुलाने की कोई जादा महत्त्क्ता की बात नहीं है क्योंकि हम उस बालक को तो नमसकार भी नहीं करते हैं अच्छा एक बात इता ओओ जब पंच कल्यानक होते हैं सुमत भाई है आप कौन से कल्यानक से मूर्थी को नमस्कार करते हैं तब कल्यानक से इसके पहले नहीं करते हैं क्यों नहीं करते हैं क्योंकि अपन उसके पहले तक तो पिर किरिया मोवी चलती रहती है कभी-कभी प्रसस्ती लेखन की तो प्रसस्ति लिखने वाला क्या से दबा लेता है मूर्थी को तो मूर्थी हमारे यहां पूज्य नहीं है हमारे यहां मूर्थी पूज्य नहीं है किन्तु जब उसमें पंचकल्यान के माध्यन से भगवतत्य के संस्कार आ जाते हैं तब जा करके वो मूर्ती पूच जोती है इसलिए दिगंबर के भगवान वो कहते हैं सरीर सहत मोक्ष चले गए अरियंत और हमारे यहां सरीर यहीं छोड़ करके अरियंत मोक्ष गए हैं सिद्ध में परिवर्थे तो गए हैं अरियंत के दो गणिस्तान होते हैं एक तेरमा गणिस्तान सायोग केवली का और दूसरा अयोग केवली का गणिस्तान दो गणिस्तान होते हैं तो यह सेतामबर दिगंबर चला कबसे एक अपन पांच मिनिट की छोटी सी चर्चा कर लें आज अपन इस चर्चा करने को बैठे ही हैं तो बहुत सारे लोगों को ये बात पता नहीं है कि सेतामबर और दिगंबर का कैसे लफड़ा ये क्या मामला है तो आज मैं आपके लिए एक बात बता देना चाहता हूँ कि मामला कुछ भी नहीं है मामला सिर्फ अकाल की उत्पत्ती है जिस समय भारत के समराड चंदगुप्त मुरी का सासन चल रहा था उसी समय बारा वर्स का अकाल पढ़ने का प्रसंगा आया तो आचारी भद्रबाहु समय ने अपने संपून सिस्चों से कह दिया कि कोई भी सिस्च यहां नहीं रुकेगा क्योंकि बारा वर्स का भीसंग अकाल पढ़ने वाला है और इस अकाल में आपकी साधना पद्धती बदल सकती है बिगड़ सकती है परिवर्दित हो सकती है तो सारे जो सिस्च थे उनके पीछे दक्षण भारत की ओर चले गए क्योंकि उत्तर भारत में अकाल पढ़ा था दक्षण भारत की ओर चले गए लेकिन कुछ सरावकों ने अपनी महांता दिखाई और वजनदारी दिखाई कि हमारे पर इतना बैभा हुए इतना धने कि बा इस आस्वासन के सामने संत सादू जुक गए कौन जुक गए संत सादू जुक गए और उत्तर भारत में भद्र बाहु स्वामी के कुछ सिस्च रुक गए उनका नेतत्तो किया था किसने किया उनका नेतत्तो तो उनका नेतत्तर जो करने वाले सादू थे बे थे कुंद कुंदाद आचारी तो भद्रबाहु के सस्थे कुंद कुंद आचारे और एक और पढ़ते हैं तो वो क्या पढ़ते हैं अपन बोलते कुंद कुंदाद द्यो और आपने अगर कहीं उसको सुनाओ मंगलम भगवान वीरो मंगलम गोतमो गणी मंगलम कौन से नहीं पुस्वदंत नहीं पुस्वदंत नहीं इस्थूल भद्रा चाहें इस्थूल भद्राद्यो कौन से इस्थूल भद्राद्यो इस्थूल भद्राद्यो इस्थूल भद्र नाम के उन रुक गए थे और उनके नित्त्त में कुछ लोग रुक हैं अब परिस्ति सब के पास धन बहुत था बैभाव भी था सब साधन थे लेकिन एक चीज नहीं थी कि जन्ता में होने वाला उतल पुतल हाहाकार रोकने का साधन नहीं था और परिणाम ये हुगा कि जब साधू आहार को निकलते तो उनके पीछे भीक मांगने वाले बहुत सारे लोग निकल पारते थे तो जब भीक मांगने वाले रोते चिलाते या कुछ भी करते तो उनके लिए दें या महराज जी को आहार दें इस हमस्या बहुत बड़ी ब्राट रूप में खड़ी हो गई तो स्रापकों ने निविदन किया कि महरास आप जो है ना रात में ले जाया करें और फिर बेट करके खा लिए आखिरकार ये उनने सुईकार कर लिया यहीं से सिथलाचार का प्रारम हो गया और साधू रात में जाये और दिन में खा ले ला करके लेकिन फिर एक बात आई कि नगन उरूप में थे तो लोग डर जाते थे एक सेष्टी की गरब वती पतनी का गरब पात हो गया उनको देख करके डरने की कारण से अंधेरे में तो परिणाम ये निकला कि उनसे ये कहा कि अब आप एक चेलक धारन कर लें क्या धारन कर लें चेलक और उनने बस्त धारन कर लिए और बस्त धारन करके वो सेतंबर हो गए अब क्या हुगा कि जब बहुत समय बीच चुका और सुर्वन बेल गुला में आचारी भद्रवाहु सामी की सलेखना हो गई क्या हो गई जब सलेख न हो गई तो उस समय क्या हुगा कि भद्रवाहु आचारिये के सिस विशाख आचारिये पुना उत्तर भारत में 12 वर्स के बाद जब लोटके आये तो उन्होंने संबोधन दिया कि ठीक है एक विपत्ती थी उस समय आपने जो सिथल मार्ग अपनाया व प्राश्चित ले करके और पुनाहा इसी मूल धारा में आप जुड़ जाएं परंतु इस थूल भद्रादी के जो सिस्स थे उन्होंने इसका बिरूद कर दिया और यहां तक बिरूद कर दिया कि एक सांती मुनी थे उनके उन्होंने का कि मैं तो दिगंबर हो जाऊंगा त उनके लिए मार पीट की गई उसे में उनकी समाधी हो गए और वो भौमिया बाबा बन गए कौन बन गए भौमिया आप लोगोंने अगर देखा हो भौमिया कहा है भौमिया इंदोर में तो ठीक है पर सबसे प्रसित भौमिया कहा के सिखर जी में है भौमिया का भौमिया की एक धरमसाला अभूमिया जी धरमसाला बहुत बड़ी उसमे में एक प्रवचन करके भी आया हूँ तो अब मेरे कहने का ताहित पर यह हो कि वो भूमिया बन गए अब यहां से अब सेतामबर और दिगंबर का प्रचला नुगा अब सेतामबरों के सामने एक प्रिशन आया कि स उन्होंने महिमा नगरी में जाकर के ये गुजरात में हैं महिमा नगरी बल्लब पुरी बल्लब नगरी में उन्होंने अपनी एक संगती की संपूर साधुनों का एक उन्होंने सम्मेलन किया उस सम्मेलन में अंग उपांग की रचना की गई कि यह हिस्ट्रिी में बिलकुल बाकाद ही इस अब चीजें मिलती है अगर आप हिस्ट्री को पढ़ेंगे तो उनकी सेतंबरों सैंगतीं दो संगती महिमा नगरी में एक और एक वहाँ पर बल्लब नगरी में एक गुजरात में आपका आनंद जिला है आनंद जिले में इंदरज गाओं के पास में हैं अब हमारे सामने ये बात आती है कि जब उन्होंने ये अपने सास्तर तो बना लिये पर उनके सामने एक समस्य रही कि अगर प्राचिंता उमूल दारा की है तो तीर्थ कहा है आपके तो उनके पास तीर्थ नहीं थे तो उन्होंने एक अभाई देवसूरी इनके हुए उन्होंने एक बिविद तीर्थ कालप नाम की एक पुस्तक बार्मी सताब्दी में लिखी और जितने भी दिगंबर तीर्थे थे सब तीर्थों को शेतंबर घोशित कर दिया और उन्होंने एक सील सागर नाम के इनके आचारी थे सील भद्दरजीज उन्होंने भी जो है ना क्या किया कि उन्होंने भी एक अपना रूप बता दिया और रुप क्या बता दिया उन्होंने भी एक यात्रा करके और सारे दिगंबरों के तीर्थों को जेन सेतमर घोसित कर दिया लेकिन ये बारा सु साल साथ सु साल पहले जो काम किया था उसका रजल्ट उन्होंने उन्नीसमी सता 20. सदी में प्रारंब किया तीर्थों पर कबजा करने का कब किया 20. अब ये दिगंबर और सेतंबर जब वने तो अब उनने एक कहानी रची कि हम प्राचीन है सेतंबर और दिगंबर अरवाचीन है तो उन्होंने कहा कि एक सहस्र मल नाम के एक राजा थे और उन राजा ने क्या हुगा कि स्यूभूती नाम के एक मुनी हुए थे उन स्यूभूती मुनी ने क्या किया कि वो अपने घर में रहा करते थे तो घर में रहते थे तो देर रात से घर में जाया करते थे तो उनकी पत्नी जो है सिकायत किया करती थी कि ये देर से आते हैं तो एक दिन उनकी सास ने कहा तुम आज सो जाओ हम उससे बात करेंगे जैसे वो देर रात में आए तो उनसे कहा जिसका दरवाजा खुला हो उस दरवाजे उसकी घर चले जाओ यहां कोई जगए नहीं है तो वो जो हैं सेतामबरों का अपास्रा खुला हुआ था वो वहाँ पर जाके सो गए और सेतामबर सादू ने उने समझाया तो वो मुनी बनने तयार हो गए और उन्होंने मुनी बन करके सेतामबर सादू बन गए लेकिन एक दिन क्या हुगा कि एक कववा एक रतन जड़त कंबल उठा करके तो अब वो क्या होगा जूतीला है तो एक दिन वो फिर लौट करके उसी नगरी में आए उसी नगरी में आए तो सासरमल राजा ने उनका स्वागत किया और उनके लिए एक रतन जड़त कंबल दे दिया जब रतन जड़त कंब दे दिया तो वो सितमर सादू जो थे उन्होंने उसे सुईकार कर लिया तो उनके इस्थिवर कलपी सादूं ने उन्हें समझाया कि रतन जड़त कंबल तुमें नहीं लेना चाहिए क्योंकि ये परीग्रह है तो उन्होंने का ये जूती जो है ना जब रतन जड़त पहन सकते रख सकते हैं तो हम कंबल क्यों नहीं रख सकते हैं और उन्होंने फिर उस गुस्से में आ करके दिगंबर रूप धारण कर लिया और उन्होंने बताया इस्तिविर कल्पी ने कि पहले तो हमारे जो साधू होते थे दिगंबर होते थे नगने दिगंबर रूप में साधना करत थे लेकिन समयकाल की परिष्टिती से सेतमबर बन गये तो उन्होंने का जब पहले दिगंबर थी तो शिवभूति ने भी दिगंबर पंथ चलादिया इसके पहले दिगंबर पंथ नहीं था यह सेतमबर लोगों ने अपनी कहानी भेमस की लेकिन अब इसमें बहुत सारे प्रिशनी ये आ जाते हैं कि जब वो कहते हैं शिवूती से जिन इस्तविर कल्पी ने ये कहा कि सेतंबर दिगंबर मत पहले था और पहले दिगंबर साधू नगन रूप में साधना करते थे तो ये तो बात हो गए कि सेतंबर से पहले दिगंबर थे अब दिगंबरों ने और सेतंबरों के बीच में जो अंतर आया तो आचारी कुंद कुंद देव ने एक ग्रंथ रचना की जिसे सूत्र पाहुण कहते हैं अश्ट पाहुण के अंतरगत एक सूत्र पाहुण है और सूत्र पाहुण में आचारी कुंद कुंद देव ने इनके लिए उत्सर्ग मारगी ना कह करके इनके लिए सुचंद मारगी कहा और सुचंद मारगी कह करके यहां तक किया कि जो सूत्र का अफलाप करते हैं उन्हें भी देना जो है ना मित्यात्त का कारण है जब ऐसा उन्होंने कहा और इसके बाद एक बार गिरनार यात्रा को ले करके जगर आचारी कुंद कुंद देव ने और सेतंबर के बीच में बिबाद हुआ कि गिरनार की यात्रा पहले कौन करेगा तो आचारी कुंद कुंद देव पहले यात्रा करने का संकल्प लिया और उस समय एक बाद बिबाद का जो निर्णा हुआ तो शरश्वती देवी ने आकर के कहा आद दिगंबरा आद दिगंबरा हा और उस समय दिगंबर आद हो गया और पहले दिगंबरों ने यात्रा की गिरनार की बाद में यात्रा दूसर सेतंबर आदीने की अब इसके बाद क्या हुगा कि ये दिगंबर सेतंबरों के बीच में मुख अंतर क्या है तो अरिहंत के सरूप को लेकर के अंतर है मुख्छ मार्ग मुख्छ सरूप को लेकर के अंतर है वो कहते हैं महिलाओं को भी मुख्छ की प्राप्ती हो सकती है महिलाएं भी केवल ग्यान प्राप्त कर सकती है और इसके बाद वो कहते हैं केवल ग्यान प्राप्त करने के लिए चारत्र लेना जरूरी नहीं है एक कूर्मा वद्पुत्र उनके यह हुगा है और कूर्मावत पुत्र ने उसे केवल ग्यान हो गया केवल ग्यान होने के बाद उनके प्रवचन सारुद्धार में एक कहानी आती आवशक निर्युक्ती में भी आती है उनके ग्रंध में कि एक कूर्मावत पुत्र था उसने दीक्षा ले ली और दीक्षा लेने के वाद वोसे केवल ग्यान नहीं दीक्षा नहीं ली वो केवल ग्यान हो गया और जब दीक्षा नहीं ली केवल ग्यान हो गया तो वो सोचता है कि अगर मैं चारित ग्रहन करूंगा तो मेरे मुह में माता पिता जो है नहीं स्वर्गस्त हो सकते हैं इसलिए उसने बिना दीक्षा है लिए ही अपना जीवन पूरा निकाला यानि केवल ग्यान दीक्षा के पहले हो जाता है इनके मत में लेकिन ग्रस्त अवस्ता में आत्मा की अनुभूती हो जाती है ग्रस्त अ होता है ये दिगंबर पंत का इस पश्ट सा रूप है अब इनकियां कहते हैं भगवान के ग्यारा परिशा होते हैं सेतंबर लोग कहते हैं और दिगंबर लोग कहते हैं वो ग्यारा के ग्यारा परिशा सिर्फ आपचारे के रूप में माने जाते हैं क्योंकि ये कहते हैं कि जब मुह का नास हो जाता है तो भूक नहीं लग सकती है जब तक मुह रहता है तब तक असाता बेदनी की उदिर्णा होती है और जहां मुह समाप्त हो जाता है मुह का च्छाए हो जाता है क्योंकि दसमें गुणिस्तान तक ही मुह चला करता है और अरिहंत अवस्ता बार में तेर में और चगदों गुनिस्तान की होती है बार में गुनिस्तान छीन मुह का होता है ग्यार में गुनिस्तान उपसंत मुह का होता है और आपन ये कह सकते हैं कि मुह के नश्ट होने के बाद ही अरिहंत अवस्ता प्राप्त होती है इसलिए उस अवस्था में भूग प्यास रोग आदी कुछ भी नहीं हो सकते हैं उपसर्ग भी नहीं हो सकता है यह अरिहन्त के उपर कभी उपसर्ग नहीं होता है इस तरीके से हम ये कह सकते हैं कि भगवान की जो प्रविर्ती होती है वह प्रविर्ती जो है कैसे होती है चिश्टाएं जो भी होती है वो एक छाके अभाओ में ही होती है इसलिए यह सबात को चौथे काब्ब में का गया अब पांचमा कापब है मानुसीम प्रिकृति मभवती तीवान देवतास बपिचा देवतायता तेननात परमास देवता स्रे से जिन्वर सब प्रसीद नहाँ अब मानुसीम प्रिविर्टी मानुसी की प्रिविर्टी क्योंकि मनुस्य की प्रिकृति कैसी होती है अब्वतीत बन, जो आप मनुस्य की प्रकृती को अतीत कर गए हैं, आपके अंदर मनुस्य की प्रकृती नहीं, आप मानव नहीं बचे हैं, आप मानव से आगे महा मानव बन चुके हैं इसलिए देवतास वपिच देवतायता अब देवताओं में भी देवता है देवता के लिए नहीं है देवादी देव अरिहंत देव बंदो मन वच्तन कर्शु सेव देवादी देव जो बन चुके हैं तो देवों के अधी देव देवताओं के भी देवता भी कहलाते हैं जो पुझे हैं और इसलिए कहते हैं स्वामेन आप परम देवता हैं कौन से देव हैं परम देव आप कौन से हैं देवादी देव हैं आप कौन से देव हैं महादेव हैं महादेव का मतलब क्या होता है हमने एक दिन सोचा था और साइद यहां पर चर्चा भी की होगी महान देव को महादेव कहते हैं जो महान है देव सब देवों में जो महान होता उसे महादेव कहते हैं और हरती दुरितानी हरा जो पाप को हरन कर ले पाप को नश्ट कर दे सारे पापों को जीत ले उसका नाम हर कहलाता है हरन कर देते हैं उन्हें हर कहते हैं और हरी कहते हैं जो हरी का अर्थ होता है कि जो भगवान ईस्वार होता है वो हरी होता है तो भीतरागी सरवगर रहतो देशी जो होते हैं वे ही भगवान होते हैं और वे भगवान ही हमारे लिए क्या करते हैं संसार के दुखों से दूर उठा करके उपर उठा करके सच्चे सुख का रास्ता बता देते हैं कि उन दुखों से उपर उठा करके सच्चे सुख का रास्ता कौन सा है इस बात को बताने वाले अगर कोई ह होते हैं तो इसलिए नहा माने हमारे हे जिनिंदेव नहा माने हमारे लिए स्रे सेवन कल्यान के लिए प्रिशीद माने प्रसन्न हो ये भगवान से क्या कहते हैं जिसमें हमारा कल्यान हो जाए उसके लिए आप प्रसन्न हो जाएए यह यहां पर धर्मनात भगवान का इस्टवन पूर्ण हो चुका है कल से सांतिनात भगवान का इस्टवन होगा और कल का दिन सबसे अच्छा माने जाएगा क्योंकि सांतिनात भगवान की एक सबसे बड़ी विसेष्टा है वह विसेष्टा क्या है कि उन के सामने जो थीर से चला वो कभी व्यवचिनन नहीं हुगा झाल झाल